जी हाँ, अब मिट्टी से होगी बालों की hair growth. Multani mitti बालों में लगाने से hair growth super fast तरीके से होने लगती है, पतले बालों में वॉल्यूम आ जाता है। और लेकिन आपको Multani mitti कैसे अपने बालों में लगानी है वो सही तरीका आपको मालूम होना चाहिए। तो आज का वीडियो आपके लिए है, तो जानिए सही तरीका Multani mitti को अपने बालों में लगाने का। बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम होती है कि Multani mitti को जब हम अपने बालों में लगाते हैं तो बाल ड्राई, रूखे सूखे, बेजान से लगते हैं। लेकिन अगर आप सही तरीके से अप्लाई करते हैं Multani mitti को अपने बालों में तो ये प्रॉब्लम बिल्कुल भी आने वाली नहीं है। डैंड्रफ से आपको छुटकारा मिलने वाला है, बालों की ग्रोथ बहुत तेज़ी से होने लगेगी Multani mitti से और पतले बालों में वॉल्यूम आने लगेगा। इस मिट्टी में मैग्नीशियम, क्वार्ट्ज, सिलिका, लोहा, कैल्शियम, कैल्साइट जैसे खनिज पाए जाते हैं, मिनरल्स पाए जाते हैं। तो चलिए, इतने गुणों से भरपूर है ये मिट्टी, तो Hair Pack तो बनाना बनता ही है।
इस Hair Pack को लगाने का सही तरीका क्या है वो देख लेते हैं।
ज़्यादातर मैं अपने हेयर पैक्स में बताती हूँ, सारे वीडियोस में बताती हूँ कि कोई भी Hair Pack जब अप्लाई करते हैं तो ऑयल फ्री बालों में अप्लाई करना चाहिए। लेकिन Multani mitti hair pack के लिए ये बिल्कुल डिफरेंट है। पहले आपको ऑयलिंग करना ज़रूरी है, पहले बालों में ऑयल लगा लें। अगर बाल ज़्यादा पहले ही आपके रूखे सूखे ड्राई हैं तो अच्छे से ऑयलिंग कीजिए, लेकिन अगर आपके बाल नॉर्मल हैं तो हल्की ऑयलिंग कीजिए। रूट्स में, बालों की जड़ों में और लेंथ में अच्छे से ऑयल कर लीजिए आधा घंटा पहले, फिर Multani mitti hair pack को हम अप्लाई करने को बोलते हैं। इस हेयर मास्क को पहले आप अपनी रूट्स में लगाइए ताकि डैंड्रफ का इन्फेक्शन से भी आपको राहत मिल सके, क्योंकि ये डैंड्रफ को भी बहुत अच्छे तरीके से गायब कर देती है। इसके बाद आप अपनी पूरी हेयर लेंथ को कवर करेंगे अच्छे से। ध्यान रहे कोई भी हिस्सा बालों का छूटने ना पाए। जब मास्क अच्छे से पूरे बालों में, रूट्स में और पूरी हेयर लेंथ में लग जाए तो बालों को बांध लीजिए और शावर कैप को लगा लीजिए या कोई पॉलीथिन लगा लीजिए। एक बात का और आपको ध्यान रखना है, इस Multani mitti को बालों में लगाने के बाद सुखाना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि अगर आप इसे सुखा लेंगे तो एक तो ये होगा कि इसको बालों से हटाना बहुत मुश्किल होगा, थोड़ा ज़्यादा पानी का इस्तेमाल आपको करना पड़ेगा। और दूसरा ये है कि जब सूख जाती है Multani mitti तो बालों का ऑयल, नेचुरल ऑयल भी खींचने लगती है, इसलिए इसे सुखाना नहीं है। एक घंटे तक आप अप्लाई करें। शावर कैप जब आप लगा लेंगे तो मिट्टी सूखेगी नहीं, गीली रहेगी। यही सेम चीज़ हम हिना Hair Pack में बोलते हैं।
कि मेहंदी को आपको अपने बालों में सुखाना नहीं होता, गीली मेहंदी को रखना होता है और शार कैप इसलिए पहनना ज़रूरी है। बस ये दो टिप्स आपको ध्यान रखनी है इस पैक को लगाने के पहले कि आपको अपने बालों में ऑयलिंग करनी है। दूसरा, जब ये पैक लग जाए तो शार कैप पहनना बहुत ज़रूरी है, जिससे multani mitti आपके बालों में सूखने ना पाए। सबसे पहला इंग्रेडिएंट यहाँ पर हम ले रहे हैं Amla Powder. जितने भी इंग्रेडिएंट्स हम इस Hair Pack में यूज़ करेंगे सब पाउडर फॉर्म में लेंगे। यहाँ पे मैं साबुत आंवला भी दिखा रही हूँ, लेकिन यूज़ हमें करना है आंवले का पाउडर। काफ़ी जो फाइन पाउडर हो वही यूज़ करें। अच्छी ब्रांड का आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं। बालों के लिए आंवला एक बेहतरीन आयुर्वेदिक हर्ब है। इसके नियमित इस्तेमाल से बाल तेज़ी से बढ़ते हैं। साथ ही असमय बाल सफ़ेद होने की जो प्रॉब्लम है, समय से पहले जो बाल सफ़ेद होते हैं उससे भी हम बचते हैं। बाल जड़ों से मजबूत बनते हैं, कम टूटते हैं। इस Hair Pack को मैं एक कांच के बोल में बनाऊंगी। एक चम्मच आंवले का पाउडर इस बोल में मैंने डाल दिया है। दूसरा इम्पॉर्टेंट आयुर्वेदिक पाउडर इसमें मैं डालने वाली हूँ Shikakai Powder. जी हाँ, यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ साबुत शिकाकाई की फलियाँ भी मैं यहाँ पर दिखा रही हूँ। हम यूज़ करेंगे शिकाकाई का पाउडर। ये भी किसी अच्छी ब्रांड का आप ले सकते हैं। एक टेबलस्पून Shikakai Powder भी इसमें मिक्स कर लें। दोस्तों, हर कोई चाहता है उसके बाल लंबे, काले और घने हों, बालों की ग्रोथ अच्छी तरह से हो, डैंड्रफ, गंजापन आदि की समस्या कभी भी ना हो। इसके लिए हम केमिकल बेस्ड प्रोडक्ट्स यूज़ करते रहते हैं। इन प्रोडक्ट्स का यूज़ करने से किसी भी समस्या का हल नहीं निकलता है, बल्कि ये सारी प्रॉब्लम्स और भी ज़्यादा बढ़ जाती हैं। उसमें से सबसे कॉमन है हेयर फॉल की प्रॉब्लम, जो कि सबसे ज़्यादा होती है केमिकल बेस्ड प्रोडक्ट्स यूज़ करने से। इस Hair Pack के जस्ट एक बार के इस्तेमाल से ही आपको काफ़ी फ़र्क पड़ने वाला है।
अब बढ़ते हैं इस हेयर मास्क के अगले इंग्रेडिएंट की तरफ। ये है रीठा। इसमें हमें रीठा का पाउडर फॉर्म ही चाहिए, जैसे बाकी इंग्रेडिएंट्स हम यूज़ कर रहे हैं इसका भी हमें पाउडर चाहिए। ऑनलाइन इसे आप आराम से ख़रीद सकते हैं। रीठा एक नेचुरल क्लेंजिंग एजेंट का काम करता है, नेचुरल शैम्पू की तरह काम करता है। इसे सोप नट भी कहते हैं। बालों से संबंधित कई परेशानियों को रीठा दूर कर सकता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स बालों की ग्रोथ के लिए हेल्पफुल होते हैं। स्कैल्प में किसी भी तरह का बैक्टीरिया या फंगस है तो रीठा उसका ट्रीटमेंट कर सकता है। रीठा बालों को झड़ने से रोकता है, बालों की ग्रोथ में बहुत हेल्पफुल है। जैसा कि मैंने कहा, बाल झड़ने से रोकता है, बालों को काला, नर्म, मुलायम और रेशमी बनाता है। तो ये भी मैं डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब।
दोस्तों, अभी तक हमने अपने Hair Pack में डाले हैं तीन इंग्रेडिएंट्स, आंवला, शिकाकाई और Reetha Powder. अब हम डालने वाले हैं फोर्थ इंग्रेडिएंट, ये है Bhringraj Powder. जी हाँ, झड़ते टूटते बेजान बालों में नई जान भर देता है Bhringraj Powder. ये एक आयुर्वेदिक औषधि है, आयुर्वेदिक मेडिसिन है।
एक टेबलस्पून Bhringraj Powder भी इसमें ऐड कर लें।
अब इसमें मैं डालूंगी multani mitti. जी हाँ, ये मैं आपको साबुत multani mitti दिखा रही हूँ। इस तरह से भी मिलती है मार्केट में, लेकिन इसमें हमें multani mitti का पाउडर चाहिए। तो रेडीमेड पाउडर मैं यूज़ कर रही हूँ। एक टेबलस्पून multani mitti powder भी इसमें मिक्स कर लें और सारे इंग्रेडिएंट्स को एक बार मिक्स कर लें। इन सारे इंग्रेडिएंट्स का हमें एक hair pack बनाना है। Hair pack की कंसिस्टेंसी में इन इंग्रेडिएंट्स को लाना है। कई तरह से हम इसको घोल सकते हैं, जैसे अगर ड्राई बाल हैं तो दूध से इस पैक को बना सकते हैं, नॉर्मल है तो दही से भी बना सकते हैं, लेकिन मैं आज बना रही हूँ नीम से। जी हाँ, ये ताज़े नीम के पत्ते हैं। इन पत्तों को मैंने अलग-अलग कर लिया और अच्छे से दो बार वॉश कर लिया है। अब इन पत्तों का पानी मुझे बनाना है, तो मैंने इनको अच्छे से उबाल लिया था। करीब दो ग्लास पानी के अंदर दो मुट्ठी भर नीम के पत्ते लिए और इसको पंद्रह से बीस मिनट तक बिल्कुल हल्की गैस पर मैंने उबाल लिया था। इस तरह का नीम का पानी बनकर तैयार हो गया है। अब इस पानी से मैं इस पैक को घोलूंगी। धीरे-धीरे पानी डालिए, बिल्कुल जल्दी से मत डाल दीजिए, जिससे कि कहीं पैक आपका पतला ना हो जाए। थोड़ा मीडियम कंसिस्टेंसी का रखना है, जिससे ये लगाते टाइम टपके नहीं। देख सकते हैं हमारा ब्यूटीफुल सा टेक्सचर आ गया है पैक में, बिल्कुल स्मूथ टेक्सचर इस तरह का आना चाहिए। एप्लीकेशन कैसे करना है बालों में ये मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। जस्ट अप्लाई करने के बाद आपको इसे एक घंटे तक अगर आप रख सकते हैं अपने बालों में तो काफ़ी अच्छा, नहीं तो आधे घंटे में भी ये काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स देता है। बस आधे से एक घंटे तक अपने बालों में लगा कर रखिए। शावर कैप पहनना ना भूलें या कोई पॉलीथिन लगा लें अपने बालों में, और एक घंटे के बाद या आधे घंटे के बाद शैम्पू करने से पहले आपको अच्छे से पहले अपने बालों को रिंस करना है पानी से। सारी सारी ये multani mitti और सारे इंग्रेडिएंट्स पहले वॉश ऑफ कर लें, पूरा अच्छे से निकाल लें, फिर शैम्पू अप्लाई करें। थोड़ा शैम्पू लगाएं, वॉश कर लें, फिर थोड़ा दोबारा से शैम्पू लें और अपनी रूट्स में और लेंथ में लगाएं और फिर वॉश कर लें। इस तरह से अगर आप इस पैक को रिंस ऑफ करेंगे तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। तो ये था मेरा आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक तो बनता है। जल्दी मिलती हूँ एक और अच्छे से नए वीडियो में, तब तक देखते रहिए gorgeous you. Take care, bye.